सभी प्रकृती प्रेमियों को नमस्कार स्वागा थे आप सभी का नेचर लवर अज्जू के एक और नए वीडियो में साथियो मेरे गार्डन में जो है हिबिसकस का फ्लावर अभी बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग कर रहा है और ब्लूमिंग करने के पीछे कारण क्या है क्या मेहनत मैंने किया है कि इस तरह से केर किया है जिससे ये जो फ्लावर है इस तरह ब्लूमिंग कर रहा है और सुबा सुबा अपना गार्डन देखके मन जो है ना काफी अच्छा लगने लग जाता है एक छोटा सा गार्डन है मेरा कोई जादा बड़ा गार्डन नहीं है एक छोटा सा गार्डन है बहुत ही कम फ्लावर रखा हुआ हूँ और सुबह सुबह आ जाता हूँ अपने flowers के साथ समय बिताने के लिए इनके साथ कुछ समय बिताता हूँ मन को अच्छा लगता है और I hope आप सभी सुबह सुबह जब जाते होंगे सुबह या साम को जाते होंगे अपने garden में देखते होंगे फूलों को इस तरह से तो बहुत अच्छा लगता होगा कहा जाता है फूल जो है ना एक तरह से कहीं न कहीं हमें meditate करती हैं इनसे कहीं न कहीं energy मिलता है हम लोगों को खेर बात करते हैं मैं क्या care करता हूँ जिससे इसमें इस तरह के flower जो है मुझे देखने के लिए मिल रहे है flowering हो रही है मेरे plant में सबसे पहले कोई भी flower plant है तो आप इसका जो pot होता है इसमें मिट्टी की गुडाई हर साथ दिन दस दिन में एक बार जरूर करें मैं गुडाई कर लिया था उसके बाद इस तरह जो flower होते हैं जो सूख जाते हैं उनको तोड़ के जरूर निकाल दें क्योंकि एक्सपेंड हुए flower जो है वह भी कहीं न कहीं energy लेते हैं आपके flowering plant में तो वह energy बचाने के लिए इस तरह के जो एक्सपेंड हुए रहते हैं flower उनको आप तोड़ दें जैसा कि यह है देखिए तो यह एक्सपेंड हो चुका है तो इसको मैं क्या करूंगा यहां से तोड़ दूंगा तोड़ देंगे तो इसमें plant को जो है energy ज्यादा लेना नहीं पड़ता है गुड़ाई करने के बाद आप एक्सपेंड flowers को तोड़ दें उसके बाद क्या करना है हर साथ दिन में कम से कम आपको इसमें कोई fertilizer यूच करना है जिस तरह का भी fertilizer आप यूच करना चाहते हैं हिविसकस का plant जो है बहुत ज्यादा fertilizer मांगता है और energy बहुत चाहिए होता है इसको flowering करने के लिए तो हर साथ दिन दस दिन में एक बार आप इसको कोई नो कोई fertilizer जरूर दें fertilizer की क्या क्या दे सकते हैं वह मैं आप लोगों को बता देता हूं गोबर की खाद अगर आपके पास है तो वह दे दीजे गोबर की खाद के अलावा अगर वर्मी कंपोस्ट की खाद है तो वह दे सकते हैं आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं अगर chemical यूच करना चाहते हैं त तो वो भी दे सकते हैं, जैसे कीचन वेस्ट का लिक्विट पर डिलाजर हो गया, जो गोबर की खाद होती है, उसका भी लिक्विट बना सकते हैं, और अपने हिबिसकस के प्लांट को दे सकते हैं, जिससे इस तरह की फ्लावरिंग जो है, आपको अपने हिबिसकस के प्लांट में देखने के लिए मिलेगी। और डीजिस की अगर बात की जाया तो हीबसकस के प्लान में सबसे जादा खत्रा होता है मीलीबग का तो मीलीबग से बचाव करने के लिए कम से कम हप्ते में एक बार कोई भी सैंपू जो है सैंपू ले लीजिए और कीड़े जो लगने के चांसेश रहेंगे वो भी नहीं होगे अगर आप वीकली इस तरह से आप अपने प्लावर ब्लांट की वास करते हैं सेंपू से तो मैं अगर बात करूँ कि मैं क्या केर करता हूँ तो मैं आपको बताना चाहूँगा मैं इसमें कोई भी chemical fertilizer जो है अभी था कि यूज नहीं किया हूँ मैं इसमें बस vermic compost जो खाद है वो गुड़ाई करके दिया हूँ उसके अलावा मैंने इसमें kitchen waste जो होता है वो भी मैं देता हूँ onion pill का liquid fertilizer होता है वो काफी paste होता है किसी भी plant को nutrition देने के लिए power देने के लिए energy देने के लिए तो आप उसका यूज जो है वो भी कर सकते हैं यह जो भी hibiscus के plant हैं मेरे cutting से लगे हुए हैं मेरे पास चार तरह के hibiscus के plant हैं तो है यह peach color का जो आपको नजर आ रहा है यह दो pot में मैंने लगाया हुआ एक pot जो है मेरा यह वाला है और दूसरा pot यह है यह है जो rate color का यह भी मैंने cutting से ही grow किया हुआ था बहुत मेहनत लगा था मुझे grow करने में cutting से इसको लेकिन finally grow हुआ लेट लगा मेहनत हुआ लेकिन रियल जो है आपके सामने में है यह वाला जो है यह भी cutting से ही grow किया हुआ था और इसके flower देख सकते हैं कि इतने खुबसूरत color लगते हैं double shaded color में हैं बीच में दूसरा color और side में दूसरा color देखके बहुत ही प्यारा लगता है मिला था gift में फिलावर की साइड चो फ्लावर की साइड प्लावर शोड़ेल की फिलिया怎麼 में इस Swkin consuming की कमी को महीं में जहांठ मुझे समझ मेरे तक यह गशिका इसका साइज ही चोटा होगा इसमें भी खूब सारे फ्लावर जो है वो आ रहे हैं देखे ये कितने फ्लावर इसमें आपको देखने के लिए मिलेंगे ये और चोटे-चोटे हैं लेकिन बहुत ही खूबसूरत लगते हैं तो बस इस तरह से मैं अपने ही विसकस प्लांट की जो केयर है वो करता हूँ और फ्लावरिंग देखके बहुत ही अच्छा लगता है अगर आप लोग वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो आप लोग कमेंट करके बताएए आपको इन चारों में से कौन सा कलर जो है अच्छा लागा सबसे पहला कलर जो है ये है मेरे पास दि लेकिन बर-बर के फ्लावर जो है वो देखने के लिए मिर रहे हैं ये चोट आसा टुचूसा है प्यार आसा कलर है ये इन चारों में से कौन सा कलर का ही विसकस जो है आपको अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताएए अगर वीडियो अभी तक आप देख रहे हैं तो और जो टिप्स मैंने बताए क्या फटिलाजर देना है किस तरह से केर करना है ये करते हैं तो आपके लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ सेहर करिए चैनल पे अगर आप नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजे ताक इसी तरह के प्लांट आप लोगों को देखने के लिए मिलते रहें आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हैपी गार्डनिंग